नमस्कार दोस्तों स्वागत है सभी का हमारी व्यटूब चैनल में दोस्तों आज किस बीम आपको पताऊँगा कि आप अपनी Google की सर्च हिस्ट्री को कैसे डिलेट कर सकते हैं दोस्तों हम यहाँ पर अगर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर हम जो भी सर्च किये रहते हैं तो सभी यहां पे हमें दिखता है तो दोस्तो अगर आप इसे डिलेट करना चाहते हैं तो यहां पे आप लोंग प्रेस किजिएगा तो यहां पे आपको एक अप्शन मिल जाता है डिलेट का यहां से आप इसे डिलेट कर सकते हैं दोस्तो यहां से आप चाहे तो बारी-बारी इसे करके delete कर सकते हैं लेकिन दोस्तों आपके phone में काफी सर्चिस्टी होती और वो यहां पे 18 मंद तक save रहती है तो दोस्तों अगर आप इन सभी को एक ही साथ delete करना चाहते हैं तो यहां से आप इसे सिधे cut कर दीजिएगा और दोस्तों आपके phone में एक एप होगा Chrome Google Chrome तो इस यहां पे आप type कीजिएगा www.google.com और आप इसे search कीजिएगा तो दोस्तों यहां पे आपको नीचे में एक option मिल जाता है settings का यहां पे आप किलिक कीजिएगा settings पे और यहां पे आपको फिर से एक option मिल जाता है search history यहां पे आपको click करना होगा अब दोस्तों यहां पे आप नीचे की तरफ आते हैं तो यहां पे दोस्तों आप जो भी search की रहते हैं वो सब यहां पे save रहता है यहां पे आपको 18 मन तक की search की होगी history save रहता है तो यहां से अगर आप चाहें तो एक एक करकर delete कर सकते हैं मगर दोस्तों मैं यहां पे आपक को कैसे डिलेट कर सकते हैं तो यहां पे आप आएगा ऊपर की तरफ तो यहां पे आपको एक option मिलता है डिलेट का यहां पे आपको क्लीक करना उगा और यहां पर देखिए आप इसे अपने अंसार से चुन सकते हैं लास्ट आवर या फिर लास्ट डेज या फिर आप कश्टम रेंज भी सेलेक्ट कर सकते हैं कि आपको कब से कब तक का डिलेट करना है तो यहां पर दोस्तों मैं चाहता हूं कि मैरी सारी सर्च हिस्टी डिलेट हो जाए तो यहां पर हम टिक करेंगे अलवेज पर और यहां पर हम click कर दे रहे हैं delete, तो दोस्तों यहां पर देखला दे रहा deletedation completed और permanently deleted from your account, तो दोस्तों यह जो search हिस्ट है अब हमारी account से permanently हमेशा के लिए delete हो चुकी है, उम्मीद करता हम ओप छोटी से विडियो आपके क्या रखिएगा बाई